आज का हमारा टॉपिक है Computer networking. तो Computer networking को समझने के लिए सबसे पहले हम समझते हैं कि network क्या है। What is a network. एक network में कम से कम दो या दो से ज़्यादा computers लिंक्ड होते हैं एक दूसरे से, वो भी प्रॉपर ऑर्डर में, और साथ ही शेयर कर सकते हैं आपस में इस्तेमाल किए जा रहे रिसोर्सेज को, चाहे वो प्रिंटर हो, स्कैनर हो या प्रोजेक्टर हो। फाइलें एक्सचेंज कर सकते हैं और साथ ही इलेक्ट्रॉनिक Comunication बना सकते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, टेक्स्ट मैसेजिंग या ऑडियो कॉल्स। एक Computer network आपस में लिंक होते हैं किसी केबल के ज़रिए, telephone line, radio waves, satellites या infrared light beams के ज़रिए, तभी ये एक कनेक्शन बनता है आपस में, एक network कहलाएगा। अभी तक हमने समझा है कि network क्या है। अब हम ये जानेंगे कि इससे क्या एडवांटेजेस हैं हमें। पहला फ़ायदा Speed. Network हमें बहुत ही फास्ट Speed प्रोवाइड करवाता है, जिसके ज़रिए हम फाइल्स को एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं या फिर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बिना network के ये करना थोड़ा मुश्किल है। कोई भी फाइल या डेटा हमें ट्रांसफ़र या शेयर करना है तो उसके लिए सबसे पहले हमें उसे कॉपी करना पड़ेगा पेन ड्राइव या कोई एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस में, फिर उसके बाद उसे ले जाकर उस कंप्यूटर में कॉपी करना पड़ेगा। ऐसा करना network के मुकाबले थोड़ा स्लो तो होगा ही और साथ ही टाइम भी हमारा थोड़ा बर्बाद होगा। सेकंड एडवांटेज है Cost, खर्चा भी बचेगा। कैसे? देखिए, आजकल मार्केट में कई सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स जो आ रहे हैं उन्हें परचेज़ करना पड़ता है, उनकी लाइसेंस की को भी ख़रीदना पड़ता है, जिससे कि खर्चा बढ़ जाएगा। कैसे बढ़ेगा? क्योंकि संस्थान या फिर कोई कंपनी हो या स्कूल हो, वहाँ पर एक कंप्यूटर तो इस्तेमाल नहीं होते, वहाँ पे कई कंप्यूटर इस्तेमाल होते हैं और उन सभी में वो सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम को अगर रन करवाना है तो उन सॉफ्टवेयर को उन सभी कंप्यूटर में एक एक करके इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिससे कि टाइम तो बर्बाद होगा और सभी में लाइसेंस की भी डालनी पड़ेगी। हो सकता है कि अलग-अलग लाइसेंस की डालनी पड़े और एक से ज़्यादा लाइसेंस की को परचेज़ करना पड़े, जिससे कि खर्चा भी बढ़ जाएगा। वहीं अगर हमने किसी संस्थान में या स्कूल में एक network स्टेबलाइज कर रखा है, क्रिएट कर रखा है, उन सभी कंप्यूटर को एक network के ज़रिए लिंक कर रखा है, तो हमें एक मेन कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसमें उसकी लाइसेंस की डालनी पड़ेगी, सिर्फ एक ही सॉफ्टवेयर परचेज़ करना पड़ेगा, एक ही लाइसेंस कॉपी को परचेज़ करना पड़ेगा, जिससे कि हमारा खर्चा बचेगा। और network के ज़रिए वो सॉफ्टवेयर सभी कंप्यूटरों में शेयर हो जाएगा, जिससे कि सभी वो सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर सकेंगे सिर्फ एक network के ज़रिए। इस तरह के network से हमारे पैसे तो बचेंगे ही, और साथ ही तीसरा एडवांटेज centralise software management ये भी हो जाएगा, जो कि मैं इसी में बता चुका हूँ कि आपको सिर्फ एक ही कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, वो सभी कंप्यूटरों में शेयर हो जाएगा, सभी कंप्यूटर इस्तेमाल कर पाएंगे, जिससे कि हमारी एनर्जी और वर्कलोड कम होगा। इसे कहते हैं centralise software management. Fourth advantage है resource sharing. देखिए resource sharing में क्या होता है, मान लीजिए आपका ऑफिस में एक network क्रिएट है, सभी कंप्यूटर एक network से कनेक्टेड है और ऑफिस में सिर्फ एक ही प्रिंटर है। अब वो प्रिंटर एक कंप्यूटर से कनेक्ट है, लेकिन किसी दूसरे कंप्यूटर को वो प्रिंटर इस्तेमाल करना है तो हमें प्रिंटर वहाँ ले जाने की ज़रूरत नहीं है, उससे कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। Network क्रिएट है तो आप resource sharing के ज़रिए वो प्रिंटर इस्तेमाल कर सकते हैं उस network में। तो इससे आप आराम से network के ज़रिए हम resource sharing का काम हो जाता है, जिससे हमें आसानी होती है। साथ ही प्रिंटर क्या, आप projector, scanner, CD ROM player, जो भी ऐसी चीज़ें उस network से कनेक्टेड है उन सभी को इस्तेमाल किया जा सकता है। फिफ्थ एडवांटेज है flexible access का। देखिए कंप्यूटर अगर network के ज़रिए कनेक्टेड है तो उसमें जो भी आप काम कर रहे हैं, चाहे ऑफिस में कर रहे हो, स्कूल में कर रहे हो, कहीं भी कर रहे हो, आपने उस काम को अगर ऑफिस में स्टार्ट किया है तो अब ख़त्म आप घर जाके भी कर सकते हो अपने कंप्यूटर में। ये होता है फिफ्थ एडवांटेज network का। सिक्स एडवांटेज है Secuirty. देखिए कोई भी फाइल या कोई भी प्रोग्राम आप network में कर रहे हो वो पूरी तरीके से सेफ होता है। Network में आपको Secuirty का ऑप्शन भी मिलता है, जिसमें आप अपने प्रोग्राम या किसी तरह की फ़ाइल कोई दूसरा कॉपी या फिर उसको एक्सेस ना कर ले, आप उसमें पासवर्ड या यूज़र आईडी भी लगा सकते हैं, जिसके ज़रिए सिर्फ आप ही उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कंप्यूटर और उसके एडवांटेज। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे Computer network टाइप्स की। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care and good bye.
Produced by Biggie.
Oz Sound Production.